करते हैं और हम परनिशा के वाचनित्र चलते हैं और बाइबल से लुकारची समाचार और उसका बारबाद यह पढ़ेंगे एक तालो से लेकार तालीस तक 41 टो 48 लुकारची दिकार पुचियों के प्रभू तुह द्रिश्टां अमने काईजे पर्भू आकई सर्वने काईजे रवबा करों के जेने के ओप तेनो धनी पोताना गरना ना ओने योपे समय अरना आपका सरू पोटाना इकर पर भराउ छे यह इस वाशन पोता शानों कारपार कोन छे जे दास ने तेना धनी आवी ने एम करतो जो से तेना धन्या छे जो ते दास पोताना मन मा कैसे के मारो धनी आवता वाल लगाडे छे औने दास ने दास ने दास ने मालवा मांड से औने खावा पिया तो ता शाक्त थमा मांड से तोचे दहड़े ते वाट जो तो ना थे, मेचे घड़ी ते चांचो ना थे, ते घड़ी ते दार तो जड़नी आउशे, मुझने कापी ना किने, ते रोपा अविसासी ओरी साले नरावशे जे दास पोताना धनेनी इच्छा जानिया छता, ओते सिद्ध थो नहीं होए, अने तेनी इच्छा प्रमायवत्त्यों नहीं होए, ते गणो मार्खा छे प्रमे स्वपिता कावच्छ आप वक्छन सच्चा है और वाइबल में लिखाए, यदि आप सच्चा कि अभी जागने का समय आगया है तो सभी लोग जागते रहे ना कि अभी परमेस्वर के वच्छन चलेंगे और परमेस्वर आज एक बार फिर हमसे बात करेंगे और परमेस्वर जो वच्छन पुकारेंगे वो किसके लिए है हालेलुया अलिल्या जाकर बोलो हालेलुया पहले मेरी भजात भोलना मैं यसा जास भ्रती ही वैज़क dollar होस्लaped रहें हालेलुया हालेलुया परमे सर्व ठाका बहुत दिन्यवाद skincare कि की हमारे परमे सर्व मुझा बहुत बहुत अच्छे और भले परमेस्वर हैं, हमारे परमेस्वर, वो राजाओ के राजा है, वो प्रभो के प्रभो है, और हमारे परमेस्वर की तुलना जो वाइबल में की हैं, वो उकाब के साथ की हैं, जब यहजकिल हम पढ़ते हैं और उसका सत्रा देग, तो वहाँ पर परमेस्वर को ऐसा द परमेसर के बारे में लिखा हुआ है परमेसर की तुल ना उकाअब के साथ की गी आप देखो तो कल्ग ए तो जमीन से बहुत उचाय के ऊपर वो उड़ता रहता है और कभी तुछ की पंख़े। लेकिन जब कंखर को देखोंगे तो उसकी पंख्ये श्थीर रहती है और ऐसे यह उड़ता है, ऐसा नहीं वो हिलाता ने, लेकिन वो बिना हिलाए काफी समय तक वो उड़ता रहता है उकाब, और काफी उचाय पर होता है, उसका जितना कद होता है, उससे कई गुना छोटा हमें निचे से दिखाए देता है वो आसमान में, इतने उचाय के उपर उकाब जो हैं वो उड़ता रहता है और मैंने सुना है कि उसकी जो आखे होती है वो इतनी पाउरफुल होती है कि अगर जमिन के उपर चिटी भी चलती हो वो उतनी उचाए से देख सकता है उसको ऐसी उकाब की आखे होती है और हमारे परमेस्वर की जो तूलना है वो उसी उकाब के साथ की गई है और इसलिए भजन साहिता में भी लिखाएं वहाँ परमेस्वर के लोगों के बारे में लिखाएं कि वो हमारी जवानी जो है वो उकाब की नाई एक बार फिर ताजी कर देते हैं फिर से हमें लोटाते ह वियाए अभी परमेसित के वचछन में लिखा हुआ है, बहती हान से परमेसित के वचछन को सुनना की, कि परमेसित की तुरना उकाब के साथ की है और उकाब इतनी उचाइपर, वह स्थिरता से उड़ता रिए और वहाँ से इस धर्ती के उपर अगर चिटी भी चलती हो तो भी उसकी निगाहे उसके उपर होती है और उकाब जो होता है, वो जब भी कोई सिकार करता है, तो वो अपने दोनों पंजों से सिकार करता है जब भी उसको जो खुराक ची है, वो खुराक जो उकाव होता है, वो कभी जमीन पर आकर बैठता नहीं है, लेकिन वो आकर अपना शिकाव जो होता है, उसको लेकर चला जाता है, अगर समझो कि मुर्गी है, मुर्गी का बच्चा है, अगर उसको ले जाना चाहता है, तो और वो भी पानीके अंदर होती, वो उसको दिखा देती एक और जब वो मचली उपर आती है तो वो इतनी स्पीड से उपर से नीचे आता है और इतनी स्पीड में क्यों यो होती है अगर आक कि रचने है पर्मयस्वर्ण उसको बनाया हुआ तो परमयस्वर्ण हमारे कैसे होंगे यह सिर्फ धुलना की है उकाप के साथ हमारे परमयस्वर्ण में रहते हैं अलेल्युया भ Wells उचाय के उपर्क अमनीचे से उनको देखी ने सकते इतनी उचाय पर्क हमारे प्रमेस्वर रहते तिसरे आस्मान में हमारे प्रमेस्वर रहते और वाइबल में इसा लिखाए हम पर तहे दूसरा इतियास और उसका सोलवा द्याय और उसका नौवा पद आलेलुया मैं आयात बुला सिर्थ दूसरा हीते सोलवादे इतना ही बुलान। कि यहां पर बाइबल में ऐसा लिखाए कि परमेस्वर की निगाए उस तिसरे आस्मान से इस धर्ती के सभी मनुष्य के उपर एक और सभी मनुष्य के उपर कहा पर तो बोले कि जिसका हिर्दय परमेस्वर की तरफ संपूर्णा है व इं तने उपर से इंसान को नहीं देखते हैं लेकिन इंसान इतनी उच्चाए पर रहने के बावजुदी हमारे परमेस्वर की निगाए सभी इंसान के हिर्दे के उपर है क्यों हमारे परमेस्वर जो है उनकी निगाहे वो सभी मनुष्य के हिर्दे के उपर रहती क्यों परमेसर अपनी निगाहे जो है, वो हम इंसान के उपर रखते हैं, उसका कारण क्या है, परमेसर क्या चाहते हैं, क्यों परमेसर हम सभी के उपर अपनी निगाहे बनाए रखते हैं, इसका कारण ये है, कि एक बार प्रभु इसु जो है, वो इस धर्ती पर आकर गए, औ और आकर इस्व मसी वारब्स चले गे होर in में लिखने अनुसर हमारे प्रभु इसु सु एक बार पिर आने वाले इंहींचर में ऑनिया हमारे प्रहु इस्ट एक बार आने वाले एक बार आकर गए हबक का अभी दुस्री बार उनको आने की जरय है एक बार अगर प्रभु इसु आखर चले गए और दूसरी बार आना चाहते है उसका कारण का है और दूसरी बार आने का कारण यही है कि प्रभु इसु पहली बार जो आए और अभी दूसरी बार जो आने वाला है उसका कारण यह है कि कुछ काम प्रभु इसु का अधूरा र प्रवापस बुलाएं जब हम कल जाएंगे तो सर्टिफिकेट हमको मिलने वाल हैं अब कल एक बार फिर जाना पड़े गाए पहली बार गये दिखने से तो यह अलगता है हमारा पूरा काम खतम हो गया लेकिन सही में अभी कल एक बार फिर जाना पड़ेगे क्यों उसको लेने के लिए अभी को तयार हो चुका होगा कल सुबे हमको साड़े दस बजे वो मिल जाएगा अलेलुयक प्रभु इसु भी एक बार आए और प्रभु इसु भी अभी दूसरी बार आने वाले पहली बार आए उसका कारण कुछ अलग तक और दूसरी बार आए क वो आ रहे है पहले हमारे प्रभु इसु हम सभी को बचाने के लिए आए थे हम सभी के लिए अपने जान देने के लिए आए थे प्रभु इसु हम सभी के लिए अपना लहू बहाने के लिए थे और भाईबर में भी एसा लिखा है हम पढ़ते हैं मत्ति रचीत सु समाचार और उसका 26 स्वाध्याई और उसका 26 स्वापत प्रभुईशु पहली बार आए हमारे लभू भाने के लिए हमाले जान देने के लिए हमें पापो से बचाने के लिए वापो वापो के लिए बहाया हुआ है प्रबुइस ने पापो कि ख्षमा के लिए ये अपना पवित्र लभु बहाया है यहाँ पर इसा लिखा है कि आपको की माफि के लिए, प्रभु इससु ने अपना लहुं बहाया हूए बहुत सारी नदी में ने देखे, आप लोगो में बहुत सारी नदी देखे होगी यह कि नदी तो ठेर सारे मिलती रहती हमको, तो नदी जब हम देखते हैं.. तो उसमें पानी होता है, पानी बहता रहता है, कुछ नदी ऐसी भी होती है, जो सुखी भी होती है, लेकिन ज्यादा तर जो नदी होती है, उसमें पानी होता है, और पानी बहता रहता है, और अभी जो मोसम चल पड़ा है, बरसात का, तो अभी उस नदी के अंदर पानी बढ हो वाए बहुत पानी हम को मिलता है मिलता है और नदी बहती रहन है common language को यहां पर 900 level नदी किसी को भी बόलने के लिए अगा चै αी, मेरे पास बहुत पानी, मेरा पानी वहरा है आओ और नहाओ, वो कभी नहीं बोलती, लेकिन है तो पानी उसी के लिए, कपड़े दोने के लिए पानी है, पानी हमको पीने के लिए, पानी है वहाँ पर नहाने के लिए, तो नदी का काम यही है, कि हम अपने कपड़े साफ कर सके, हम वहाँ पर नहा सके, हम पानी पी सके, इसलिए नदी को रखा हुआ है, लेकिन कभी भी नदी पुकारती नहीं है, कभी भी नदी जोरो जोरो से आवाज नहीं लगाती है, मेरे पास आओ, नहाओ, अपने कपड़े दूओ, पानी पीओ, ऐसा चिलाती नहीं है, प्रभु इसु का वच्छन भी यही कहता है, कि लहू पापो की शमा के लिए बहा रहा हूँ, परमेस्व नहीं इस चकश से इतना प्यार किया, कि अपना एक लोता बेटा दे दिया, मजज़ जान सभी के लिए दिदी, प्रभु इसुने अपना लहू जो है, वो बहा दिया, पापो की शमा के लिए बहा दिया, अभी लिए पाओ, उसके अंदर नहालो, उसके अंदर शुद हो जाओ, मेरे लहू से पवित्र हो जाओ, एसे अभी प्रभु इसु को आवाज लगाने की जरूतनीक, क्योंकि जब पहली बार आये थे, उन्होंने ये आवाज लगा दिक, पहली बार आ एक लिए अपना लहू भी बाहा दिcket, और लहू भाळैसे पहले ही उन्होंने बोल दिया, कि मेरा लहू पापो के श्मा के कारान, मैं बाहा दिता हो, और प्रभु है उसमा से लोह बाते लहू भाळैस से पहले ही उन्होंने कर दो, और हिस्सो मसीलिये जो लहू भाया, वहो कुछ ऐसा तक, जब एक ब बोतल के अंदर जाने लगा और एक बोतल बर गए और उसके बाद उन्होंने मेरा फुम लेना बंद कर देख और वहाँ पर मुझे कुछ भी नहीं हुआ मैंने सुनाथा चक्राते लेकिन इसा कुछी भी नहीं वहाँ पर कुछी मुझे इसा बताएं नहीं चलग एछटान प्रभुलस्भान वाया सब्सक्राइब कर है, है जाही बर्भुलस्भामो हो बनाव लेकोत्थि हैं को ब्लीन कोधा ङॉज्जाते याधर्घर्वो्ट याधर्ग बर्भुलस्भी विन रहते हैं कारी ऑफ आप ओ आप कि अ अब जो प्रभू सुना मादाने को बिल कुछ सांत बिल कुछ सांत प्रभू सुना माद चौप तिक जायती जा बैस प्रभू सुने अपना जो लहू है वो लहू पहुतों की पापों की क्षमा के कानुभा दिया जब मैंने भी लहू दिया मुझे कुछ भी नहीं हुआ लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि प्रभू इस नो जो लहू पहायक उनको कुछ नहीं हो तो द्याङ से प्रैमिसर के वचर को सुन्दक प्रभू इस नो जब लहू भायक वह ऐसी वह सी बात नहीं थी वह जो लोग ब्लॉड डॉनेट करने के लिए जाते और वो लोग जो पहाते एसा नहीं था ये शूमस उस जमाने में जो रोमी सरकार थी उन लोगों ने इसको प्रभु इसको सजा दे थी और उस वक्त जमिन से तक्रिबन तीन या चार फुट का एक बड़ा सा एक डंडा होता है खंबा जिसा ओखंबा जो है उन जमिन से लेकर चार फुट की हाइट में उसको गाड़ कर रखते और वहाँ पर जिस इनसान को सजा होती थी उस इनसान का जो सा गर्दन होती है उस गर्दन को वहाँ पर बांदेते थी अभी समझो चार फुट मतलब यहां तक तो उसके उपर तो नहीं बांदेंगे थुड़ा सा नीचे बांदना पड़ेगा तक्रिबन तीन साड़े तिन फुट पर इस तरह से इनसान को बांद दिया जाता था और जब इस तरह से बांद दिया जाता था और पीछे जो पीट थी वहाँ पर कोड़े बरसाते थे अलेलुया वहाँ पर कोड़े बरसाते थे और जब कोड़े बरसाते थे तो कोड़ा कोड़ा भी ऐसा होता था था यूराक। टामने साथ ज्रय को पिलीजे यूला जाले को बने यूला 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 लजी पार्वित अटमाल पाईट पार्वान पार्वास yumay मार्य जालंग करूछ अपन्रीं का झार आड़ सानित इसारा मैं टालंग confusounds आमठ व कारो और थे सर्म चर्ड़े मतने मधर्ड यृश् um प्रब युश्ट एिव कृश्य द्री चुश्य फेश्य एव इव कॉर इस नमवी आख एच्छ वह समय ध्युश्य तर्गानाव इस ऩय व खुर्द रिगानाज माह चुश्या अवद बाद तर्गानाज माच है च्टरिया सरेवाध अचाल जा पार्वेड लomas कर एक रिlower 30 00 आपले हुआ उतव लो लगत आत कि अरतनु गईर थे प्रवेटर आपर नक साघरार नहीं को में जाप बने कर लीग कर का बने झालत भने तासवा थार न्य कुछ ऑनी लिग जेल टो !!! !!! सूलूस्पृत यास्था थोली इस्ट परेट्टॉ अच्साम करें कि देखिव अद्साँ फवित्रियात्मा के दोंका फवित्रियात्मा आप होगा व भुभास 인जाज भी खुता ... घली जा ज्याज गें ज्डारे नुमी परवित्रामा तंद। गमर्ठ गमार्ट स्वक्षों के गमरेट का गमें वर्ट गमर्ट गमरेट का अपक सुझ एक्मार्ट क्वार्ट है वर देपन हमते बार करो śभाव chrom थाव पवित्र अवित्र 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 अवित्र力 Sm talkinng in the name of Jesus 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 yes Holy Spirit in the name of Jesus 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 हुआू। रावनामसुच। आहत्त होुआ। जात्तने कि महले worms आत्तने दोजाई। इसकी अosp towattu रहे समेर्षन करने की भी आत्तने पता सके عहाभे घुमत … ैं clarifyो जात्तने कि महले SER रैं। बेहात्त दुप ждए। जाता ससकी बनामसुच। बना मु्हतेर है लागदार है, लागदजने करेंके लिए अनगी आगजुँ अधार वर साव भीर, जाल नहीं रिए लागदार है, लागदार। नगी नगा सिटने माला शटने। नगी यॉज़ नगी बाल Means विदाँān यॉस के फिर ऊचेजा कृदडिक नगी यॉज़ गाल ट्रबिंक ऀनर्क झाग्म dot शुवो यॉज़! दिनर्क झाग्म! बालो प्रमिश विदाँān ही! बारो प्रमे सर्च बिदर शेतनी। । । । । । । । । । में लार्त्र अपर बिये लिएऑन्ण同 1700 को अईत्र रि raptal अजया थ Killer जोप इश़ के आ Cheer परिटार्मा मुजे ले जाओं तब है स 750 मेंने परिटार्मा ऑलेलुया जो सेल जो सेल 도ि यूले warranty अजो सेल जो सेल एक मैंन insp Always ओर कानल कास्वा पालि зат… पालि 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 उोल पालि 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 पालिकедhma बदीरानिallibu बदीरानि बदीरानि ठालि पुप्रहरा आतरा क्रुद्रे पुप्रेर आतराग... क्लासमया आतरा क्रुदिए! एल्लुया! परेमियसर का बहुत सुख्रियादा करते हैं सही हमारे परेमियसर lisar बहुत थे बढ़े सय प दूस तुज आँने में रोमी सरकार के हिसाब से जमी से तकरिबन 40 श चार फूटका एक खंबा जो था उस खंबे को गार दे दे और वहाँ पर इनसान जिसको दंडो होता था जिसको सज़ा होती थी उसका जो उसकी जो गर्दन थी वह वहाँ पर बांध दी जाती थी वो तकरीबन 3-3,5 फुट के उपर ये गर्दन जो इस अभी धान से सुन लख जो गर्दन है इस तरह से बांध दी जाती थी और उसके ब के नर्क हट जो होती है को कुट कर और जो लोहा होता है जो पनुटा होग जो काम करने के बाद जो एक बचा हुआ जो छुटे-फ्च्च उसके टुक्रें होते वह भी उस पोड़े के अंदर वो लोग जह कोता इससे उसको चिपका करकते लेक्ए और जब भी ये कोड़ा किसी इंसान की पिट के उपर अगर मारते थे तो वो जो कोड़ा था वो पिट के अंदर चिपक जाता था और फिर जो कोड़ा था उसको ऐसे उठा निकालना पड़ता था और जब कोड़ा निकालते थे तो क्या होता था पूरा मास बहार आ जाता था और कैसा समझते है कि एस्व मस्ही को 49 परसाइगा कि एंसे मदना वाइबल में इसा कहीं पर जिकर नहीं है वह यहोदी लोग 49 कोड़े बरसाते दें लेकिन तो रोमी सरकार रोमी रोमी सरकार कितने कोड़े बरसाते थे उनकी मर्जी हो तब तक वो कोड़े बरसाते थे और एसे इसुमस्य के उपर अंगिनत कोड़े बरसाएगे और जब रोमी लोग कोड़े बरसाते थे तो सिर्फ पीठ के उपर नहीं वो आगे भी छाते के उपर पेट के उपर भी बरसा एक फिर कांटो का ताज पेना एक जब कोई कांटो वाले पेड के पास जाएक या तो जो बेर आते कभी तोड़ने के लिए जाए तो भी आप जाओगे उसके पास तो आपको एक दो कांटे तो लगी जाएंगे और तो काफी छोटे होते हैं अभी इसुमसी के सर के उपर कांटो का ताज पेना ताज ऐसा होता है जो पूरा सर पूरा सर जो उसको कवर कर देता है और कांटे जो होते हो कांटो का ताज क कोई भी जोरो से उसको ने पकड़ सकता है जो इसके हाथ वे हाथ के कांटे लग जाएंगी। उसके बाद जब ताज किसी को पहना उप्षी जुरूस ऐसे नहीं पहना सकता क्योंकि उसके खुद के हाथों में कांटे लग जाएंगे इसलिए कांटों का जो ताथ हो इसुमसी पर शिर्प ऐसे उन लोगों ने धीर से रख दिया था लेकिन इसुको तो मारना चाहते देख वो तो खुद को ना लगे इसलिए धीर से आलंगा ताव प्रभुस्य की खोपड़िक को पार करके दिमाग की अन्दर ये जो कांटे थे वो कांटे चुप गए ओंगे आगे से लेकर पीछे तक سर में से लहों की धारा जो हो बहने लगी जो कोड़ा बरसाए उसके अंदर से भी लहों की धारा बहने लगी यह जैसे क वैसे उनको उस कुस के उपर दोनों हाथों में और फैरों में खिल्यों मार दिये और भी उसमें से भी लहु बहर निकलने लगा। बहा दिया, यह कोई आसानी से नहीं था, कि किसी ने वो सिरेंज को डाला, दूसरी और से पाइप से सारा खुन निकलाया, और इंसान सान्ती से मर गया, यह सानी था, प्रभुईसु की जो मौत थी, वो प्रभुईसु की मौत बहुत दर्बना कुई, अब प्रभुईसु यह नहीं चाहते, मेरे लहु से किसी को सुध होना तो हो, ना होना तो ना हो, मुझसे क्या इसा प्रभुईसु को नहीं है, नदी चाहे ना पुकारती हो, मेरे पास आओ, नहाओ, अपने कपड़े दो, या पानी प्यो, लेकिन प्रभुईसु तो इस तरह से अपना लहु बहा एक कि प्रबुंस की मर्जी है कि हम सभी लोग उसमें शूत्व होना चाहिए हम सभी लोग पवित्र हो जाएं के लहूसे हम सभी लोग स्वर्ग में चल जाएं इसलिए प्रभुशन ये काम किया हुए ऐलेल्युया और इसलिए आस्मान से हमारे परमी सर्व वो देख रहे हैं उपर से निचे देख रहें, सभी के हिरते को देख रहें, कि कौन मेरे लहो से सुद्ध हुआ है, और कौन मेरे लहो से सुद्ध नहीं हुआ, ये प्रभव इसु आस्मान से हम सभी को आज देख रहें, कौन मेरे लहो से सुद्ध होता है, और कौन मेरे लहो से सुद्ध नहीं लेकिन प्रभू इस हुव जिंदा होने के बाद वह वापत सर्ग में चले गें और एक दिन इसलिद वसी एक बार फिड आने वालें और वाही बर्य में इसा लिखा हों, मत्यरचीञ्षू स्वमाचार्क और ुसका 25 वाधी यह प्रभुशु के बारे में लिखाएक कि प्रभुशु का आना किस तरह से तो बोले एक व्यापारी की तरह है प्रभुशु के प्रभुशु का आना किस तरह साएगे तो बुलाएं कि प्रभुशु का आना एक व्यापारी की तरह है उस व्यापारी ने अपने नोकरों को कुछ सिखे दिएक एको पास सिखा दियाक एको दो सिखे दिये और एको एक ही सिखा दिया और फिर वो जो व्यापारी था वो पर देश चाल गया और यह तो इसूमसी के वापस आने के बात करेकग। बड़ो इंसान जो व्यापारीय कोई और नहीं वे प्राभयिसओ एक, उसकी तुनला प्रभयिस्व, व्यापारी के साथ किन समझ़ो व्यापारी प्रभयिस्व खुद है उर वो इंसान जिसको पास सब्हाभ एक जिसको दो दिए घे जिसको एक दिए गए वो प्रभुईसु ने दिये हुए, और प्रभुईसु देकर कहा चले गए, स्वर्ग में चले गए, बोल करने गए, आपरे बोल करने कि हमें कब आने वाला हूँ, प्रभुईसु भी बोल करने गए, कि में कब आने वाला हूँ, इतना अच्छा है कि हमारे प्रभुईसु न में कुछ निशान देबी है कि मेरे आने वाले दिन कैसा कैसा होगा उसर एक DPRD पर गटनाए गटेगी स्तों वह प्रफु इसमों बोल चलें गए यहांसे तो वह तो निशान का हमारी पास है लेकिन में प्रफु इसमों और उसको मालूम होना चीन है कि व्यापार ही है, उसके वानुकरी करते ह які्यों कोड़े हैं अगर परमैसरम ने चंगाए का हमें वर्दान दियाamba क्या करेकं बस लोगों को बतलते रहें कि परमैसरम ने चंगाई का वर्दान दिया में अभिशा का वर्दान दिया उपढियस करते रहूÓ और अगर मेशले सिवा करने का वर्दान दिया तो क्योंअ करते रहू तो प्रभ इसो भी बोल कर रहे घगे और ऊचार अब हमें यह सारे वर्दान हों का इस्तेमाल करना है यह पास के में बाला दोस के मौना एक सिके म źो है वह हमी लेकिन हमारे प्रभुछूजु बोल करनेंगे, तारिक दिखरनेंगे, की मैं ये तारिक ये इस महने की और इस साल को में आ जाओंगे, और एसा प्रभुछु बोल करनेंगे, लेकिना प्रभुछूसु तो बोल कर गये की मैं बहुत जल्द आने वाला हूंँ éta sil confirmation है, की यह औ आगे पढ़ते हैं दोरी दीर में आ रहा हुं अएसा प्रभून सी बोलते हैं कि नहीं बहुत तो जल्थ मैं थोड़ी देर में इस जगत में फिर आ रहा हुं और आगे पढ़ते हैं मतिर चिसु समचार और इसका 24 वात याइक और इसका 22 वात याइक, और इसका 22 वात याइक माड़े जागता रहो, केम के जानता न थी कि कहे दियों से तो हुनों प्रभु आउसे यहां पर इसा लिखाएक, आप लोग जागते रहो, कि प्रभु सु क्या बूल कर गए, मैं थोड़ी देरे मा रहा हूं, तो आप लोग क्या करों, जागते रहो, क्यूं, आप लोग नहीं जानते कौन से तारिक को आने वाले, इसलिए प्रमिसर का वच्छवी केता है, कि आप जागते रहो, फिर आगे पड़ते, पहला थे सरोने के अग, उसका पांच वाद याएक, उसका दूसरा पद है, क्या हम के समय पोते, सारे पेटे जानों तो के, इसे हम राते जोरा आवेशे, इसे हम प्रभु न जीवर सावेशे, आलेलुया, क्या रिखाएं, जिस तरह र रात को आने वाले, लेकिन चोर की तरह प्रभु साने वाले, चोर की तरह मतनों कैसे, चोर को भी फॉन करने आता है, देखो जागते रहे न, मैं चोर करने के लिए आ रहा है, या तो खतली करने आता है, कि देखना है, इस दिन में आने वाले, लेकिन कब पता चलता है, चोर को पता चलेगा कि प्रभुषु तो आकर भी चलेगे इस तरह से हमारे प्रभुषु एक चोर की तरह आने मालें और आगे पड़ते मर्कुष। उसका तेरवाद्याइक और उसका पेटी सब्सक्राइब कि माटे तमें जाकता रहो कैम के तमें जानता नथी कि घर न दाने क्या रहा हो से सांजे बाइबल में इसा लिखा है प्रभुषु कोब आएंगे मारूम निक सामको के मदरात है वहां की आधिरात को आएंगे के मर्गो बोलती वक्ते कि सुबे मुर्गा जब बांग पुकार होते तो अमरिका जाओ केनेडा जाओ तो वहां तो सुबह हो चुकिये तो किसी जगा पर दूपेर होगी किसी जगा पर आधिरात होगी कब क्या होता है हमें मालूम ने लेकिन इस धर्थी के उपर किसी जगा पर रहा थे किसी जगा पर दीन है किसी जगा पर सुबह है इस इस तरह से हमारे प्रभुशु वो कोई भी समय पर आने वाले और फिर बाइबल में लिखाये हम परते मत्ती और उसका 24 वाद्याइक और उसका तीस वापद अने तियारे माना साथ इक राइज भाड़ा आउत्यू जब आएंगे तब बादोलोग पराएंगे अब हो tutte cooler कितना थेंशं को जाए चार मेने तब तो ये बरसात का मौसम रथा है भद को रहते ही रहते है अब जब भी बादल अब इनसान रहे गा कितना टैंशंत भातन है आई बलदा करन। थे कुछ के आधि znth समय नहीं दिया ना कोई तारीक देन और इतना लिखाए कि जब भी आंगे तो बादरों पर आएंगे अब इंसान इंतजार करें तो कितना करें हम परमेसर का इंतजार करें तो कितना करें और किस तरह से प्रभुईसु का इंतजार करें कि दो हुजार साल के करिब हो गया प्रवुशु दो बोल कर चले गांए। मैं जल्दी आ रहा हूं... जल्दी आ रहा हूं.. लेकिन कि 2000 साल होने को आ गए लेकिन अभी अभी तो प्रवुशु आये निक कर दोहोजार साल से कितनी पेडी खतम हो गहीं हम लोग है आगे हम छोटे देश्व सुन्ता सुनता है साधी ही होगी दूसरी पेडी भी आगे अब व लोगी इंतिजार करें मो legen यूचिछ क्या हो गप प्रफरी स्वाइंगे किस तरह से काईएग कोई तारिख नहीं कुछ भी नहीं हम रहे तो के ला में करे क heavot कितना करें कभ़ तक इंतिजार करें और केसी? इंतेजर करेंगे, को इतना प्हुत रादी हो, उसके इंतेजर कर पाएगा, लेकीन प्रमेसरकार bast लुस्ष, पॉलूस ने पहुतर मासे हमको पर आदमा से ज़से बतादिए जरू हमको इन प्रबुस को सिखाना चाहते, पालुस यहां पर ऐसा लिखाएक आज ही अभी ही उद्धार का दीन है उद्धार का दीन मतलब प्रभू यसु के वाफस आने का दिन उस वक्त हमारा फाइनली उद्धार परीमेसर के पास चलेगें अब और दुख नहीं अब कुछ पी नहीं हमारे जीए अब अब में से अक खरमका वाता घर्यार। अलेलुया तो प्रभु इसु का वच्चन पॉलुस इस तरह से हम को बोलते है कि आज ही बल्कि अभी ही उद्धार का दीन है अलेलुया अभी उद्धार का दीन है कभी भी सोचो अभी उद्धार का दीन है आधी रात अभी उद्धार है सुभा अभी उद्धार है दूपर अ तक और एक बार एक बाइसाब तक और पजम चेंस जबार परहेंग Lord मेरे पास खिखा हूं और विष्ट सुटा था और हम लोग बाजुद नहिए और और आपको बक्तिसमा के बारे में पता दिया कि अभी आपको बक्तिसमा लेना चाहिए और उन्हों ने जब बक्तिसमा की सिक्सा लिए वह बहुत खुश होगे बोले मेरा आपको भी दे देंगे आपको भी दें बोले नहीं आज ही करो अभी करो और उसने जीत ले लिए मुसे तो आज ही चीक उसको तलब थी एक जोस था और पॉल सही के थे अभी मसी आ गए तो तो ऐसा समझो अभी ही मसी का दीन है आलेलुयक आज ही मसी का दीन है आज ही हमारा उद्दर है और प्रभु इसु अभी आने वाले और इसलिए हम प्रभु इसु का इंतजार नहीं कर सकते वो तो अभी आने वाले अभी उत्तर का दीन है लेकिन होता क्या है कही बर हम जब भी वच्चन देखते हैं तो हम ऐसे वेसे लोगों के लिए वच्चन नहीं देखते हैं हम ऐसे लोगों के लिए वच्चन देखते हैं जिन्होंने बाइबर पड़ा एक जिन्होंने बप्तिसम में चलो, दोड़ते रो, भागते रो, एक दिन, दो दिन, एक महिना, दो महिना, छे महिना, एक साल, तो एक साल हो गया, पॉलुस तो बोल रहा था, अभी आने वाले, लेकिन अभी-अभी करते हो, मैं तो एक साल भागता राख, एक साल में मसी में राख, एक साल ऐसा हुआ, दर कि बहुत आगे पड़ा है लिकों होता है दर से जल से इथरा चल पर आए कंगे और छोड़ा से असे प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् आज एक बार फिर हमसे बात करने के लिए जा रहे हैं कि प्रभु इस तरह से हमसे बात करते हैं अपने वच्छन के जरी और इंसान कभी-कभी ऐसा होता है कि वो ठक जाता है एक दिन, दो, तिन, छे मिना साल फिर उसको ऐसा लगता है अभी तक नहीं आएं चुरह कोई बात न देख और उनकी एक छुटी सी सौप थी और उन्होंने ये जो अपने छुटी सी सौप थी अपने एक मित्र को दी और उसको बोला कि मैं कुछ दिन के लिए बाहर जा रहा हूं और आप इसको चलाते रहना और जो अपना हिसाब है उसको पूरा रखना और मैं आकर उसको दे करना काम संभालों तो बहुत अच्छी बात है अभी यह जो इंसाने तो उसको ऐसा लगा कि मालूम यह कब आएगा तो कभी जाकर दुकान खुलता भी एक कभी नहीं भी खुलता कि उसको ऐसा कि चलो आजाएगा कभी भी तो जब खुल लेंगे लेकिन कभी घर पर चुटी कभी नहीं जा रहें और एक बार हैसा हुआ कि जब मालिक जो था वह जब आया तो उसका नोकर था ही नहीं मदले को कोई परिशानी तो थी नहीं उसको कुछ डाटने वारा तो था नहीं लेकिन जो फ़ी स्वास रखकर गया था उसका उसको फल देना था लेकिन उस इनसान जब घर पर आये तो उसे सोचा चलो भी मेरी सोप पर चलता हूं और भाई साब ने बहों तीनों से मिरी सोप को संभाल आये तो चलो उसको भी कुछ दिखंगे और कुछ आनंत करेंगे और जब वो वहा पर दुवाँ पर गए उस यफक दुपान बंद terrace तो भाई साब से मिलें, बोलें नहीं मैं तो हरुच खुलता तक, मैं तो हरुच बस आज ही मेरे से बंद रहे गए। लेकिन जब दुकान खुली तो वहाँ पर जो मिट्टी लगी हुई थी बर्तोनों पर उससे पता चल गया कि भाई साब में कम से कम एक हफ़ता तो दुकान खुली ही नहीं है, उससे पता चल गया, भाई साब कुछ बोले नहीं, लेकिन प्रभुई सु जो है, वह ही कहना चाहते है कि हम लोग इंतजार करते हैं, एक दिन, दो दिन, महीना, साल, और फिर इनसान को कैसा लगता है, मालूम नहीं क्या होगा, एक साल तो बिद गया, मस यहां रहाता हूँ, यहां पर हमारी जो पर वड़ासर में जो और आर्मी लगे हुए, और आर्मी का जो इलागा है, वहाँ अभी है उनका बॉह साया हूँ है और उनका बॉह सादbot जिसके हातों में सभी की TSF है, किसी की भी TSF कर सकता है, किसी की में ही कुछ भी गल्ती तो मैंने पूछा है कि चट्डा सर में बोलते हैं नहीं, वो क्या करता है, सभी के बीट में चट्डा पेन करा जाता है, और जब ऐसा है तो लोगों को ऐसा कि मारूने ये कौन है, सब इनको अपनी मस्ती में होते हैं, लेकिन उस अभी के उपर निगा लगता है, कौन सही से च सब्सक्राइब करता है, कि सामने जहां पर भी उसकी ट्रांसफर होते हैं, वहां लोग उसके ओपर पूरी तरह से, निगाहे रखे, एक इनसान आर्मी का आर्मी का बहुत सब्सक्राइब कर सकता है, कि आर्मी में ऐसा नहीं चल सकता है, हमारे परमेसर, इसलिए तो हमारे परमेसर तीसरे आस्मान से, अलेलिया, अपनी निगाहे, सभी इनसान के उस हिर्दे में लगाते हैं, कि मैंने मेरा ख वो निकला है मेरा और वो इसलिए कि इनसान को क्षमा मिले, इनसान सुद्ध हो जाए, इनसान फवित्र हो जाए, मेरे पीछे चलने वाला हो जाए, वो स्वर्गराज का वारिस बन जाए, इसलिए प्रभु इसलिए प्रभु इसलिए सारे काम किये, इसलिए प्रभु देख रहे हैं कि मेरे जाने से पहले मैं इन सभी लोगों को मैं देखता रहा हूं सभी लोगों को देखता हूं कि सभी लोग किस तरह से चलते हैं और किस तरह से आगे बढ़ते हैं और कोन कहा हैं और कैसे बेट रहे हैं और ध्या समना जिसको विस्वास है प्रभु इसु के आने ही वाले, जिसको विस्वास है, वो कभी भी आ सकते हैं, जिसको विस्वास है कि वाधिरात को आ सकते हैं, जिसको विस्वास है कि वाधिरात को आ सकते हैं, जिसको विस्वास है उस उबे भी आ सकते हैं, जिसको विस्वास है दूपर में भी आ सकते हैं, वो इनसान कैसे र हो जाएं, वो कभी भी वो ठकता नहीं, वो कभी भी ठकता नहीं, क्यों नहीं ठकता उसको मालू में, जिस दिन मेरा परमेश्वर आगे, बत्यां समझनक, आज तक हम लोग बहुत अच्छी तरस चल कर आए, समझनक कि अपी इसी वक्त हमें कुछ गलती आगे, हमारे अंदर कुछ नफ्रस्षी आगे, अभी है सवक, और अभी प्रभुई सुआ गए तो, अभी तक हम अच्छी तरस चल उसका कोई फाइदा, वो तो भी देखेंगे, एक सेकंड के लिए भी हम लोग कहां जा सकते हैं, नास में जा सकते, एक सेकंड के लिए हम लोग नर्ख में जा सक करता है, वो 24 गंटे, वो 24 गंटे, क्योंकि उसको डर लगा रहता है, कहीं अभी आ गये तो, कहीं मैं पकड़ा गया तो, मैं हमेशा, हमेशा के लिए, मैं नास में चला जाओंगा, नर्ख में चला जाओंगा, वहां से में बाहर ही निकल पाओंगा, इस से अच्छा है, राज केसे है कि तो वहां पर दस कमारी का द्रश्टांत प्रभू ने दिया है। जब मैं पहले पढ़ता था दस कमारी का द्रश्टांत उसे पताने चलता परमिस्वर कहना क्या चाहते हैं। मैं बोला एक ही दूलाग और दस-दस कमारी लड़की उसके साधी करने के लिए बाहर निकलती है क्या क्या बोलाए ऐसा कैसा परमिस्वर करने के लिए बाहर निकलती है। दुल्हे को साधी करने के लिए आना होता था और अपनी दुल्हन को वापस उसको लिए कर जाना होता था। जो इन्विटिसन कार होता है, सबी लोगों को बांट दिया जाता है। उसमें पूरी तरह से तारिक लिए दिन, इस तारिक को साधी हैं, इतने बज़े साधी का खाना है। इस सबी को सब कुछ मालम होता था और उसी वक्त सब लोगों करता होते थे, उसी वक्त बारात आती थी। लेकिन इसराइल में उस वक्त ऐसा नहीं था। इसराइल में यहां था, कि मंगनी और साधी के बीच में जादा से जादा एक साथ, उस से जादा समय नहीं होता था। एक साल के अंदर दुल्हे को कभी न कभी अपनी दुल्हन को लेने के लिए आना होता था लेकिन दुल्हा कभी भी बोल कर नहीं आता था कि आज मैं साधी करने के लिए आ रहा हूँ दुल्हा बिना बताया आता थक, बारातो लेकरी आता थक, लेकिन बिना बताया, और वो कभी भी आ सकता थक, आधी रात को, सुबे मुर्गा बांग पुकारे तब, दुपर में, शांग के वक्त, वो कभी भी आ सकता थक, उसके लिए कोई समय नहीं थक, लेकिन वो जब भी आ तो दुले के आगे उसका जो मित्र था वो पकार जाता तक दुलाया, दुलाया, तो जिसकी साधी ते हो चुकी होती थी, वो सबी लोग बाहर निकलने लगती थे, वो दखते कहीं मेरा दुला तो नही आए और जो भी आया जिसका दुलाया, वो उसके साथ चली जाती थी, को लेकर चल जाती थी और अपने घर में वहां पर पार्टी करते थे वो लोग अध्यां समधा अबी एक साधी हुई था शाधी हुई और शाधी मसीह कराने में अध्यां समधा कि मसीह लोग भी सच्छने बड़ अच्छे मसीह होते हैं तो बारा बच्छे की साधी था ही कि और जो दुल्हन थी वह बारा तो समय से आए आगए और उन्होंने दुल्हन के जो कपड़े थे दुल्हन को दे दी और दुल्हन अपने कमरे में चले के तयार होने के लिए और बारा बच्छे से उससे तयार होना सुरू किया बारा बच् सभस्मिंट साग्ष सा रहाए एक बाज गांटा पास्ट्रसाइए और भाणपये अभी तरव तयार हो रहें तयार थ upload मालू है कितने बज त्यार हुआ च पार बजय design जाने कि ये समय निकाला हुआ है, वो समय को चुखते नहीं, उसी समय पर साधी कर देते कि, और आप मस्य को मानने वाले, जो योग्य समय पर काम करते कि, और इसो चार घंटे सिर्व शाधी के लिए तियार होने, अगर इसराइल में होती तो क्या होता कि, उसका दूला तो चल मंगनी हो गए, अब उनका एक साल में 306 दिन रएते, अबे जादा साधी का क्पड़े, लड़की जो हो एसी भारे क्पड़े में, वो कुछ काम नहीं कर सकती, अब घर में है, और घर में तो साधी नहीं थी, लेकिन आप प्ोडस में साधी थी, गलती से मैं भी वहाँ उसी गर में था, जहाँ साधी थी वहां नहीं, उसके करीब में एक गर था वहाँ पर, और वो लोग सुबह तयार हो रहे थे, तो पत्नी और दोलॉर की जो तयार हो रहे थी, अर पत्ती मेरे साथ बैठा हुआ था पती बारबार टाइम देख आधा गंटा गंटा कर में, तयारी हallas से पत्ता हुआ हुआ है। आ पर पत्ती था वह बहुत गरम हो गया। भाँवे खोंपर घर है कि अपने क一 सव्यात वत का दूल हुआ। और साधी में जाना एक दिन साथ होती है, हम लोगों को भी तो तियार होने तो अभी जिसकी साधी नहीं हो भी गंटा लगा रहे है, तो जिसकी साधी उसको तियार होने में कितना समय लगेगा, आलेलुया, उसको भी मालूम है कि एक ही बार साधी करनी है, बात की बात में सब कुछ होता है और अच्छी तरह से तयार होना होता है अभी समझो कि हम उस दुलहन की परस्तिती कैसे होगी मंगनी हो गई दुलहा कपड़ा देकर चला गया अभी दुलहन को तयार रहना है अभी समझो कि आधी रात को वह आ जाये तो अगर वह तयार होने के लिए बैठेगी उसको कितना टाइम लगेगा दुलहा चला जाएगा उसके आसो इसका मुझा सोती होगी तो कौनसे कपड़े पहन कर साधी के कपड़े कर जिसकी साधी होगे तो गर में बचा कर रखते कपड़े मुझे मालू में उसको पहन कर एक बार कपड़े दो कर देखना है अलेलुया अभी वह कपड़े पहन कर क्या और कपड़े दो सकती है लेकर उसको घर का काम तो करना पड़ेगा ने अभी उसकी कपड़े पहन कर वह कर कपड़े दोएगी तो उसके कितनी परसाने होगी वह कपड़े पहन कर उसको बरतल माजने कित प्रस्टे नहाति है क्या जल्दी से निकलो बहार निकलो अभी वह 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 वारत अगर अदर गंटा लगा दो अभी दूल्भा गया तो कैसे नहाती होगी कितनी स्पिड़ में राती होगी आलेवय क्यों और वहां की दुल्हन इस तरह से हर 24 गंटे तयार रहती थी अपने कभी नहीं लिखा थी हाँ जो पांच मुर्ख वारत थी वो रहे गए थी तरक्यों उनकी जो मसाल थी वो बुझ गई उनको दिखाई नहीं कि इसमें से हमारा दूला है कौन जब देखने के लिए निगली तब तो दूरे गायब हो चुके थी अलेलुया इस तरह से इसराली की लड़की की साधी होती थी उनको हर बार 24 गंटे लगातार उनको तयार रहना पड़ता था भारी कपड़े पहन कर अभी कोई भी लड़की जो है वो किस तरह से से तयार रहती होगी किस तरह से तयार रह सकती है कौन सा सामर्थ होगा उसके पास कि 24 गंटे वही भारी बंध आधी हुई थी को एक तो मेनो जो पएना तक जैसे ही सादी खत ओंगें सरदी के दिन थे और वैसे ही मेनो जैसे सादी खता ओंगें मैं उसको निकाल दिया और इसा रहा है सांती हो गए ऐसा लगा तब से लेकर मुर्टकात तक उसको नहीं पहना में वह ध्यान समझ लगा अभी औरत को हरोज पहनना है अब गर्मी के दीन हो तो बरसात के दीन हो तो उसको सारे काम भी करने कितनी परेशानी को लेकिन फिर भी उस लड़की को इतना जो सामर्थ हैं व भी भारी कपड़े मुझे मालूम है लोगों को मैंने खाते हो दिखाएं यह पहले-पहले मैं जीन्स उतार देता हूं और दूसरा हलका सा कपड़ा पहल लेता हूं कई लोग बूलते मैं मेरा बेट निकाल देता हूं बाद में खाते क्यों पेट दपता है तो खाना आता एक साल किन और तब तक उसको यह सारी परेसाने जो है उसको उठानी और बाइबल में जब परमेशन इसराल लोगों को आजाद किया था और बाइबल में गेसा लिखाए हम पड़ते निर्गमन का उत्तक पसका बारवाद्याइक पसका ग्यारवापत अनि ते तमारे आप्रमाणे खाऊ एटले तमारी कमर बांदी ने तमारा पगर का पैरी ने तो तमारी लाकडी तदा तमारा हाथ मा लएने खाऊ और तमारे ते जल्दी जल्दी खाई लिओ ते यह वानू पासखाँ छे रहे पर में लिखाईगा, एक तो वहाँ पर जो बनाना था, वो मीट बनाना था, हल्वान, बक्रक, बक्रका बच्चा, उसका बनाना था, वो भी कैसा उत्तरी वाला ने उसको फ्राय करकर, और जब फ्राय करकर तो सिफ देखते हैं, तो भी मुं में पानी आ जाता है, अभी से जल्दी नहीं, जल्दी नहीं खाना, तो टेस्ट से आनन से खाएंगे, लेकिन परमेसर ने क्या बूला था, कभी भी छुटका रहा हो सकता है, कभी भी फिर उन बोल सकता है, बागो यहां से, और उसको खाना था, तो खाना था छोड़ देना, उसको जूते पहनने मत नि फिर कोई बात नहीं, अभी इस लड़के के पास कौन सा सामर्थ होगा, जो इतने महिने तक दिनों तक बो तयार रह सकती थी, एक ही डर, तो ही मेरा दुल्हा मेरे हाथ से चला गया तो, आलेलुया, कितना प्यार, मेरा दुल्हा कहीं मेरे हाथ से चला गया तो, मेरी साधी अभी अभी जगा पर साधी होई, और जिस दिन साधी थी, उसके आगे वाले दिन, सुबह बारा तानी थी, और रात को उस लड़की को दुष्टात्माने पकड़ लिया, हम लोग चलेगा, हम लोग रात को आ रहे थे हमदा बास से, साड़े ग्यारा बजे थे, साड़े ग् परमेसर ने बहुत बड़ा काम किया, और परमेसर ने उसको छुट कर दिया, वो बोलता भी यही पर रुप जब, हम तो सुबह से निकले, कपड़ भी हम दूसरे ले करना है, अभी तो सब कुछ अच्छा है, कोई बात ने आप रखो है उसको, और कल साधी हो जाएगी, यह से हम वहां से निकले, लड़की का चाचा है, लड़की का चाचा बोता है, चलो अच्छा है परमेसर ने बहुत अच्छा काम कर दिया, लेकिन अभी कल वापस ऐसा हो गया, तो चलो हम पहले से वो दुष्ट आत्मा वापस था इसलिए पहले हम दरगा पर चल जाते हैं, और कल के लिए इसको बहां देते हैं, और उनों को वहां पर चले गें, और दुसरे दिन जब बारत आई, तब ही इस लड़की के अंदर दुष्ट आत्मा प्रकट हो गया, क्योंकि वहां दरगा पर चले गें, वापस दुष्ट आत्मा आ गया, बारत साम तक रुकी, बिना साधी की है, बारती चले गए, बारती चले गए, और फिर उनोंने फोन किया, अभी हमारी बहन को अच्छा है, मेरी लड़की को अच्छा है, आप आओगे साधी करने के लिए, वह बूल कर गए दिन, आपका बेबी हमको बुला ले ना, हम लोग फिर से साधी करने के लिए यह लोग फौन रहे हम आजांगे हम तारिक देकर कर आ जाएंगे, आते ही नहीं है, आते ही नहीं है, अगर लड़की की साधी नहीं दी उसका धुला आकर चला गया, लड़की अगर उसको तयार नहीं थी, उसके सर के उपर तो कालिक लग जाएगी कि ये अपने दुल्हे के लिए तियार नहीं थी अलेलुया ये अपने दुल्हे के लिए तियार नहीं थी और उसका दुल्ह उसको लेकर नहीं गया अब दूसरा कोन ले जाएगा उसको अब कोई नी दे जा सकता उसको, और यही सामार्थ उस लड़की को मिलता रहता है, मैं तयार रहूँगी, चाहे दीन हो, चाहे शुबह हो, चाहे रात हो, मैं बरतन माज लएँगी, कोई बात नहीं, मैं यही कपड़े पेन कर खाना खा लूगी, मैं नहा लूँगी, मैं अगर एक सेकंड के लिए तुला आकर अगर चला गया कि साधी नहीं हुई अभी क्या कि हो सकता है साधी के बाद 20 साल 50 साल 70 साल उसको बीता रहा है अभी अकेले कैसे बीताएगी उसको वो दिखता है साधी के बाद अभी मेरे अंकल की साधी के उन्होंने पचास सी साल गिरा मनाई थी अभी तक जिंदा है पचास की साल गिरा मनाई थी तब ही ऐसा लगता है पचास साल सिर्फ साधी के होगे लड़की भी सूस्ती होगी अगर मेरे साधी नहीं हुई अगर मैं उस वक्ते आ नह मैं पचास साट साल भी दाऊंगी कैसे इस से अच्छा है एक साल कितनी भी मुझे बते पड़ेगे एक साल मुझे कितना भी दुख उठाना पड़ेगे एक साल चाहे मुझे मेरे उपर कितनी भी विपत्ति क्यों ना पड़ेगे अगर एक साल में मैं सुख क्यों न जाओ, एक साल मुझे उपास क्यों न करना पड़े, एक साल तक मैं सही से चल क्यों न पाओ, लेकिन एक साल तो मैं तियार रहोंगी, और बाकि के पचास साथ साल तक आराम करोगी, हालेलुया, अ प्रभु यसु, कलीशा के कौन है, दुल् आती रात को आया हमको मालूम नहीं, लेकिन एक बार अकर चले गए, हैलेलुया, फिर अनंत काल के लिए नन अंत काल के लिए नर, और यही सामर्ध से जो लड़की होती ती, वह एक साल तक आसाने से वो पास कर सकती थी, और वो आसाने से तयारे सकती थी, वो ध्यास सम Elsa, हम उसके बास्वर्ग में कितना है अंगिनत वहां पर गिंती करने की जरूत नहीं है क्योंकि गिंती वहां पर हमारी खतमी नहीं होने वाले की और इसलिए हमें क्या करना है प्रभु इसका इंतजार हर वक्त करना है हर समय पर करना है हर समय पर हमें तैयार रहना है और इसलिए प अभी आने वाले, अभी आने वाले, अलेलुया, हमारे प्राभु आने वाले और यही हमको सामर्थे दें, और इसलिए भाइबर में ऐसा लिखाएं, हम पड़ते हैं, ये शार नभी का पुस्तर, उसका 40 वाद याई, उसका 31 वाद, पर यहोवानी वाद जोनार नव सामर्थे पाम से, तेवो गरूर्णी पेटे पाखो प्रसार से, तेवो दोर से निथाक से नहीं, तेवो आगर चाल से निनिर्गत्था से नहीं, हालेलुया, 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 ह कवा आईए graph Meghan घृराकर लेकिन जूइंट जर में करते हैं तो क्या करेंगे ? इसका मतलब यह नहीं को हमत्रोद करते सिर। और इसका मतलब यह सोचेंगे आते हैं यह हम इसका मतलब आसा नहीं है मैं यह इसका मतलब इसका क्लि雅 बोल दीके में कैया ? अलेलुयक जो इंतजार नहीं करता है अलेलुयक लेकिन जो इंतजार करता है आजाओ कब आते हो अजाओ वो देखते रहते हैं कि बाट जोते रहते हैं और वो जो बाट जोने वाला कैसा रहता है हर गड़ी तयार रहता है वो हर वक्तन वो हमेशा के लिए वो तयार रहता है और जो तयार रहता है उसको क्या मिल लेगा नया सामर्थ अलेलुया फिर से पड़ा चालिस का 31 पर यह वाट जो ना नौ सामर्थ पार्म से यहां पर इसा लिखाए नया सामर्थ और जो परमेसर की बार्च होते हैं वो क्या करेंगे हर वक्त परमेसर के लिए भागते रहेंगे परमेसर की चाको पूरी करते रहेंगे चाहे एक साल दो साल दस साल बीस साल वो कभी भी नहीं था करें क्यों मेरा परमेसर ब्या जाएंगे अगर आगे उसक्त में त्यार नहीं मुझे सर्क में जाना हैं और उसको एक सव्स मिलता रहता हैं और वाइबल में लिखाएं उकाब की ना ही क्या करता है पंक की उपठता है उपब electrI के लिए अलेलुया उपर जाने के लिए और जो पर में सरका इंतजार करते हैं वह भी क्या करते हैं उकाब की नाई वह हम ऐसा उपर उपर और वह आगे ही बढ़ते रहते हैं एक बार फिर से पुड़ेंगे पर थकेंगे नहीं इसा हो सकता है लेकिन जो पर में सरका इंतजार करते हैं और भागता रहता हैं वह कभी भी नहीं थकने वाला क्यों जैसे ही थका अगर महसूस भी होगी पर आ गये तो चल उटकर भागो आ गये तो स्वर्ग रहे जाएगा और भागो क्ता नहीं हो आगे तो आगर चाल से ने निर्गत थसे हाँ वो अपना होसने का वादेंगे वो कम जोर नहीं हो जाएंगे चुनों भी बेढ़ जाते कुछ दिर बेढ़ता है और सांस लेते और फिर आगे बढ़ते यसा उनके साथ नहीं होगा फिर आलेलुया वाइबर में लिखा है जो पर में सरका इंतजार करते हैं वो इसी त प्रमश्वर उनको दिखते हैं अे प्रमश्वर उनको देखते न तो प्रमश्वर उनको नहा वरते ether रहते रहते हैं और इसलिए जब प्रभाईस हुआ है तो क्या हुआ महार जिसके पास एक सी का थाथ आस्मान से कि धर्टी के उपर सभी के उपर आच वियुआ membशन के अंदर जो हुमने पड़ा लुका उसका बारवा दिया और तम से पहले प्रभुशन नए बात कि थी पर वह बात की थी चोर कि और में प्रभुशनें साब कि चोर कभी भी किसी को बता कर नहीं आतक अगर इंसान को पता होता कि चोर आने वाला एक कौन से समय पर आने वाला है तो जागते रहता अगर उसको पता होता कि चोर आने वाला है तो जागते रहता और अपने गर में उसको चुरी नहीं करने ले तक ऐसा प्रभु उसने एक द्रश्टान दिया, जब ये द्रश्टान दिया तो पत्रास और बाकी चेले जो देख, उनको सवाल हुआ, और सवाल हुआ तो उन्होंने पूछ लिया, प्रभु ये द्रश्टान आप किस पर बोल रहे हैं, सभी के उपर, या हमार उपर, या हमको छोड़कर जो बाकी लोग किसके उपर आपहे जो द्रश्टान दें, उद्रश्टान बोल रहे हैं, मैंने कई बार बताया है, प्रभु ये जितना बोलते, बस उतना ही सही, वो ना तो ज़्यादा बोलते, ना कम बोलते, प्रभु ये उनको जो उत्तर दिया, और हम पड़ते हैं, लुकाबारवाद तो जे दाड़े ते वाट जो तो न थी ने जे गड़ी ते जान तो न थी ते गड़ी ते दासनो दणी आउसे ने तने कापी ना किने तेनो बाग अभी स्वास्विनी साते ठराउसे भाएपड में लिखा है जब वो उसकी बात नहीं चोता परमेसर उसी वक्त आएंगे अब बहुत धें समदना कि परमेसर सई में हमको कहना क्या चाते कि इसराइल की लड़की वो खर वक्त तेयार क्यों रहती थी अपने दुल्हे के लिए क्यों तैयार रहती थी वो इसलिए मेरा दुला जो मेरा है किसी और का नहोंुदा है, मेरा दुला मेरे हाँ से चलाना जाएक। मैं 20-70 साल साथ हो किसी के सहारे बर्टवाँगे। इसे कारण से वो जो लड़की होती थी, फूरे साल तक सा जब तक का पति नाएं जब तक रूलत को कैसे रहती थी तक पूरी तरह से तयार रहती थी. एक रीद ही … दर्द था। sólo हर दहरती है मिर दूल्हा चल गया थो मुझे नहीं मिला थो यहीं एका रीद ही वक्षय,. और यही एक डर की वज़े से उसको हर सामर्थ मिलता है। हरो सामर्द मिलता है उसको प्टक का मालुम धन ज्यादा से ज्यादा एक साल तक मेरी प्रशी थी है उसके बाद तो मेरा दुल्ला आयेगा आयेगा और आयेगा ही और मैं उसके साथ हमेशा के लिए आनद में खूज जाऊंगी और वो जो बाकी के 50-70 जो साल देख उसके कारणस को ये साल पूरी तरह से हिम्मत मिलती थी वो ठकती नहीं थी वो भागती रहती थी और हर वक्त उसके दुले का इंतजार करती रहती थी मातलब सिर्फ देखना नहीं, इंतिजार करना मतलब तयार रहना वो तयार रहती ही, इसी तरह से हम कलिष्या को प्राभुल्सु के लिए कैसा रहए तयार रहना हे हर वकaci तयार रहना है, लेकिन तो पाच मेने चलते चलते, साल चलते, रुक जाते, या तो थोड़ा इधर उदर चाते, उनको ऐसा भी आज दूलवा तो नहीं आएगा, मेरे प्रभूसु आज तो नहीं आएंगे, कल आएंगे मैं कल तो वापस जुड़ जाओंगा, उत्या समझ तक, एक बार अगर गलती करो, अगर कुछ नही होता हमत बढ़ जाती, मैं जब दस्रीम आया, तब तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि मैं घर से निकला हूँ, और स्कूल में ना गया हूँ, ऐसा कभी नहीं हुआ था, लेकिन दस्रीम एक बार मैं हम्वर्ण नहीं किया था, और मैंने ऐसा सुना बहुता कि कई नड़के ऐसा तो मैंने सोजा चलो आज में भी ऐसा करता हूं, मैं और मेरा मित्रा में बहुता हैं, आप दुन आम ऐसा कुछ करते हैं, वे ठीक हैं, हम एक बाल लेकर घर से निकल गए, और स्कुल के समय पर निकल गए, और स्कुल को छोड़ कर हम कहीं और चल गए, तब तो घड़ी तो हमा हो गई, अभी हमको घर पर चाना चें, हम घर पर आगी, वभी अवी ब्रोड़ डिरराई, मैं भी ब्रोड़र कर गर रहा हूं, मुझे तो ऐसा घर अपर पर पाप को पता चले गया होगा, फूरी पूरी पिटाए होने वाली, वो भी सुचता था कि पापा को पता चल गया होगा, पूरी पिटाए होगा, मैं तो घर में आकर बेठाँ, अभी मारेंगे पकड़कर, अभी मारेंगे, कुछ नहीं कर रहा है, जैसा था हर बाम आहल बस पे ऐसा ही चल रहा है, तो कुछ भी नही कुछ नहीं हुआ, अच्छा है, फिर तो 11 में, पीचर नहीं बूला कि, अभी नहीं आवें तो एक्जमने दे पाओगे, क्योंकि पता चल गया, कुछ होता ही नहीं है, कहा पापा को पता चलता है, कहा ममे को पता चलता है, हिम्मत खुल गई, फिर भूल जाओ, कि आप वही शक् foolish नहीं से उस रास्थे पर आजाओगे, कि परमेस्वर को छड़कर एक साल चल कर, दो साल चल कर, दस साल चल कर, जब ऐसा लगता है, कि प्रभू तो नहीं आ रहेख, अब उसका इंतजार नहीं करना है, चलो एक पता इधर जाकरा ते, जो थोड़े से संसार में जाकरा इस प्रुड़ नहीं आएंगे जो झान हम सबक्राइं करने गांगे बैसे खालितर पिर से घृत्र जाना फुरे मेशल के है या नहीं है वाइबल वही का वही रहता है वाइबल प्रात्मा होती रहती है मिटिंग में जाते रहते हैं चर्च में जाते रहते हैं लेकिन सही में परमेसर वाला जीवन नहीं रहता है और उसको पता भी नहीं चलता कि मैं परमेसर में हूं या नहीं हूं मैं इंतजार करत या नहीं करता हूं कुछ भी नहीं 민िक़ंफे पूसको दूसरे अपने जासी कहा दिखा दें , अधी कि वह कूंसा रजर्णिय वाला है की . अध extrêmement सीक्रसे त। रह जाए गार तो रहा था य। होगा तभी परमेसव आ देगा , और शरी परमेसर क्या बनते हैं ? फिर से पड़ो छेयल सौपद, तो जेव दहारे ते वाट जो तो न थी, ने जे गड़े ते जान तो न थी, ते गड़े ते दास्नों धनियाव से। भाय बर्मली का, जिस वक्त वो इंतजार नहीं करता तो, उसी वक्त उसका परमेशर आ जाएगा। हालेल्याक। हमारे प्रमेशर कौन आएगे? जब बुद उसी का इंतजार नहीं करतागी। लेकिन ये बात हमारे जेुन में पूरी ना होने पाएगा। हमारे सभी के जेँन में पूरी ना होने पाएगे। इसलिए प्रमीशर हम को वच्छा रहेते ह। परिमिस रही चाहते हैं कि हम हर वर उस इसराइल की लड़की की तरह हम तयार रहे हैं ताकि जब भी प्रभु आएक हम उसके कपड़े पहिंतर हम पूरी तरह से तयार प्रभु कलाते हो और प्रभु कलाते हो तो आजया जाओ मैं तयार हूँ प्रभु कलाते हो मैं तयार नहीं है मिलता है ने मिलता है और कोई घर है नई है पेसा है नई है सुना है नई है कुछ भी ने कोई फिकर मत करो लेकिन परमेसर के पूछे इमानदार से सच्चाई से और आत्मा से चंतरों उनका इंतजार करते रोगे कि मेरा प्रभू सु कप आएंगे हमको बोल करनेगे लेकि जिस वक्ताइक उस वक्त हमें भागन आ प्रभू सुगागे चुकाते हैं छो राजा आएं जो इस सौग के परमेसर हैं जो कभी नवत आ नवाले परमेसर एक हालेले अचीक सासे तार्भू अपने दुलहन को ढगेर के लिए प्रभू सुग बहुत ज़तार हैं आ रहा है हम उसकी कलीसिया हम उसकी दुल्हन है अपने दुल्हन को लेने के लिए प्रबसु बहुत जदार है अगर आज दुख उठालोगे तो मेरे प्रियों आने वाले हजारो लाखो अर्बो साल अफदार हो लेकिन अगर आज आनन्द करने गए तो हजारो लाखो अर्बो साल जिसकी कोई गिंती ने है कोई गिंती खतम ने होना ले है और वहां से कोई छुटकारा अभी नहीं है इससे नर्ट मिछल जाओ तो इससे अच्छा है आज तैयार रहो हो कि हर वक्त तैयार हो जब तक प्रबुशन में आते हैं जब तक हमारे मौ इस्ट कुछे खतर बब एक हमारे मौैंगी ने है इससे अच्म Miguel योना प्रब्शन में च्यारी चैनी में तो रहा हूए म tou clicked डिक प्रहा है और घ्नक जाक करेंगा थीथे सम्म आख़ जाओं सतन में सब्स्णों आखें ऑ्रिखशन में पॉहहीं है च्छुन आख़े सतन में